हेलो IGNOU स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एग्जामिनेशन फॉर्म से रिलेटेड, जो जून 2022 के छात्र थे। कुछ लोगों ने एग्जाम फॉर्म भर दिए, कुछ लोग अभी भी ऐसे हैं जिन्होंने एग्जाम फॉर्म अभी तक नहीं भरे। और यहाँ पे देखिए ब्लिंक हो रहा है, last date to apply online T June 2022 is 30 June 2022 without late fees. यानी कि एग्ज़ाम फॉर्म की लास्ट डेट ख़त्म हो गई है इस नोटिफिकेशन के हिसाब से, ठीक है। लेकिन अभी भी काफ़ी लोगों को ये लग रहा है कि हो सकता है कि एग्ज़ाम फॉर्म की लास्ट डेट को एक्सटेंड किया जाना चाहिए। मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि IGNOU ने फाइनल मार्कशीट अपडेट कर दी है, फाइनल जो डेट शीट होती है वो भी रिलीज़ कर दी गई है। तो एग्ज़ाम में आप कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। 26 जुलाई से आपका एग्ज़ाम है और सितंबर 9 में आपका एग्ज़ाम ख़त्म होगा, जितने भी कोर्स के स्टूडेंट हैं, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सारे क्वेश्चन स्टूडेंट के दिमाग में आ रहे हैं, जैसे कि आ, क्या हम दोबारा हमें मौका मिलेगा एग्ज़ाम देने का, ठीक है। ये भी काफ़ी लोगों का क्वेश्चन आ रहा है। तो मैं तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि ऐसा नहीं है कि हो सकता है कि एक बार फिर से एग्ज़ामिनेशन फॉर्म की लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया जाए, लेकिन आप सभी लोग प्रिपेयर रहो कि दिसंबर सेशन में आप लोग अपना एग्ज़ाम फॉर्म भर देना, लेकिन अभी आप एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भर सकते हैं, ठीक है। हाँ, अगर आप किसी कारण से अगर कहीं अर्जेंट फंसे थे किसी हॉस्पिटल में, या फिर आप किसी पैरामिलिट्री में हैं, मिलिट्री में हैं, एयरफोर्स में हैं, आर्मी में हैं, तो आप IGNOU के ऑफिशियल जो भी आपका रीजनल सेंटर है, स्टडी सेंटर है, उनको एक मेल कर सकते हैं कि इस कारण से मैं उपस्थित नहीं था, तो वो आप लोगों को एक मौका दे सकते हैं, ठीक है। बाकी कुछ लोगों का ये कहना है कि मेरा एग्ज़ाम में बैक आ गया था, जिस कारण से मैंने एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरा और अभी तक मेरा रिजल्ट नहीं आया है, इसलिए मैंने एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरा था। तो आप लोगों को बता देता हूँ, IGNOU ने नोटिफिकेशन रिलीज़ किया था जिसमें कि ये लिखा हुआ था कि अगर आपका मान लीजिए एग्ज़ाम का रिजल्ट नहीं आता है दिसंबर सेशन के छात्र का, तो आप लोग एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते थे और भरने के बाद जो भी आपकी फ़ीस होती वो अगर आप एग्ज़ाम में पास हो जाते तो आपकी फ़ीस एडजस्ट हो जाती नेक्स्ट ईयर के लिए, ठीक है। तो और भी काफ़ी क्वेश्चन आ रहे थे लोगों के दिमाग में, जैसे कि आ, सर हम अभी एग्ज़ाम नहीं देना चाहते हैं, इसलिए हमने एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरा, तो क्या हम यह एग्ज़ाम दिसंबर में दे सकते हैं? तो बिल्कुल आप सितंबर अक्टूबर में जब भी एग्ज़ाम फॉर्म आता है आप भर के इसको दिसंबर के लिए इनरोल हो सकते हो, दिसंबर में आपका एग्ज़ाम दे सकते हो और नेक्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम आप जून में दे सकते हो, ठीक है। इसके अलावा काफ़ी लोगों का ये भी क्वेश्चन आया है सर कि आ, क्या हमने अभी तक असाइनमेंट सबमिट नहीं किए हैं और एग्ज़ाम फॉर्म हमने भर दिया है, हम एग्ज़ाम तो दे देंगे लेकिन असाइनमेंट सबमिट नहीं किया है, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आपने असाइनमेंट सबमिट नहीं किए तो आप एग्ज़ाम में नहीं बैठ सकते या एग्ज़ाम में आपके मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे या ऐसा कुछ भी नहीं होगा। आप लोग एग्ज़ाम अभी भी असाइनमेंट सबमिट कर सकते हो। 20 जून लास्ट डेट है। अगर किसी प्रकार की आपको असाइनमेंट में दिक्कत आती है, कुछ प्रॉब्लम आती है, तो आप मेरे से असाइनमेंट ले सकते हो, ठीक है। मैं डिस्क्रिप्शन में अपना कॉन्टैक्ट नंबर डाल दूंगा और जिस जिस प्लेटफॉर्म पे हम अवेलेबल हैं वो प्लेटफॉर्म का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। और वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट में ज़रूर बताएं, या फिर कोई सवाल आपका रह गया हो तो ज़रूर कमेंट में बताएं ताकि हम उसका आंसर आप लोगों तक पहुंचा सकें। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, सब्सक्राइब कर दें चैनल को, ताकि इसी तरीके से ऑथेंटिक वीडियो मैं आप सभी तक पहुंचाता रहूं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।